स्क्रीन को पॉज करते हैं दोस्तों और फटा पट से इसको नोट कर ला है, साइड हो जाता हूँ, लिख लें आप इसको, कुशन को नोट कर लें और स्क्रीन को यहीं रोक के सभी पार्ट्स, छहाँ पार्ट्स है इस कुशन के अंदर, तो 6 पार्ट्स, और 6 पार्ट्स, यू शुद ट्राएं, क्योंकि यह जस्त रिकॉलिंग अप्ट फॉर्मुलेस है, क्योंकि बहुत जादा कोई अलग से कॉंसेप्ट इसमें नहीं है, जो ह सबसे पहले मैं रीड करता हूं उस कुशन को, क्या-क्या बात की गई है इसके अंदर, एक हाफवेब रेक्टिफायर है ठीक है, बढ़िया है, लोड रिजिस्टन्स है, इसका आरल 500 ओम दिया है, ठीक है, एक डायोड इसमें यूज़ किया गया है, जिसका इंटरनल रिजि AC output current and voltage, AC output current and voltage, DC diode current and voltage, percentage efficiency, percentage regulation, peak inverse voltage, ripple frequency, TUF, यह सबी parameters calculate करने है, चलिए, तो पहले जो गिवन डिटा है, उसको लिख लेंगे, फिर एक ही करके solve करते हैं, कुशन, complete screen occupied कर चुका है, देखे, आरल की वेलु कितना दिया है, 500 ओम, पहले मैं यहाँ पर solution में डिटा लिख दूगा, solution, RL कितना दिया है, 500 ओम, बहुत बढ़िया, forward resistance of diode भी गिवन है, 50 ओम, ओके, और क्या कहाँ दिया है, आपकी copy में तो लिखा ही है, है ना, आपने note कर लिया होगा इसको, 5-1 का transformer है, यानि कि transformer का जो tons ratio है, N1 upon N2, वो दिया है, 5 upon 1, input voltage, जो कि primary, ध्यान दिना, कई बार वो secondary voltage दे जते हैं, secondary binding का voltage दे जते हैं, कई बार primary binding का voltage दे जते हैं, तो आप वहाँ पर थोड़ा सा, ध्यान से question को read कीजेगा, primary binding का voltage यहाँ पर दिया गया है, यानि कि, जो V1 है, वो आपको दिया गया है, V1, कितना दिया है, 220 volt, RMS value की बात की गई है, और frequency, जो input frequency है, वो दी गई है, कितनी, 50 hertz, ओके, यह दिया गया है, और तो कुछने, चलो, अब यह आप से पहला part है, DC output current निकालो, voltage निकालो, यह सब बात है की गई है, तो पहले तो हम, जो primary binding का voltage दिया है, वहाँ से, पहले secondary binding का voltage जानेगे, क्योंकि वो पता लगाना जरूरी है, definitely, क्योंकि, हमें, सारा analysis किसके लिए करना है, secondary binding से, diode होते हुए, load resistance, वह यह है, rectifier हमारा, जिसको हमें analyze करना है, आपको यहाँ का voltage दिया है, primary binding का, 220 volt and 50 hertz, ध्यान रखनीएगा, exam में, okay, चलिए, तो 5 is to 1 हम जानते हैं, इसका dense ratio क्या होता है, n1 upon n2 equal to v1 upon v2, v2 क्या है है, यहाँ पर v input, जो secondary binding का voltage है, तो v input की value यहाँ पर कितने हैं चाहेगी, v input हम इसको हर बार v i लिख रहे हैं न, जो secondary binding का voltage उसी को हम यूज कर रहे हैं, मैं तो primary binding के लिख रहे हैं, तो v i कितना आएगा, 220 divided by 5, किता हो जागा है जारा बता न, 220 divided by 5, 45 ऐखनी है न, 45 is okay, or something else, 24, 44, it's 44 volt, अभी भी को गलती कर रहे हैंगा, नहीं सही है, कितना हो जागा है, वी इंपुट आगे हमारे पास, 44 volt, rms value ध्यान रखिएगा, v rms अभी से कर लिए, और frequency, कोई user नहीं है इस समय, देखे, अब आप बात कर लेते हैं, first part क्या है, अब आपकी copy में सब कुछ लिखा हुआ, मैं यह आप देखते जाओंगा, first part, second part, third part, solve करते जाएंगे, DC output current and voltage निकालना है, बहुत बढ़िया, DC output current and voltage, first part, मतलब VDC full load निकालना है, ऐसा आपको पता के सला कि VDC no load है, VDC full load की बात की बात की है, अरे लोड connected है, कितनी value का, 500 ohm का देखो बोला है न उसमें, अब आपको अलग से invitation नहीं देखेंगे, के load भी connected, has a load resistance of 500 ohm, the load is connected, that means, VDC output आपको find करना है, यहाँ पर VDC full load, अच्छा क्या formula पढ़ते थे इसका, दो formula पढ़ते थे, एक था IDC into RL, दूसरा क्या था, VDC no load minus IDC into R secondary binding plus RF, एक चीज़ ध्यान रखेगा, secondary binding का resistance हो, diode का forward resistance हो, परिशान नहीं होना है, अगर नहीं दिये गए हैं, तो उसका मतलब होता है, कि वो 0 है, समझ गए, या तो दिये होंगे, या नहीं दिये हैं, तो उसका मतलब क्या है सिधा, 0, second dividing का resistance भी और forward resistance भी, अगर नहीं दिये गए हैं, तो उसका मतलब होता है, सीधा 0 चलिए हमने कालने के लिए आइडी सी क्या होता है फिर आइडी सी क्या है याद करो । onwards इसई भी हमने स्वाल किया डी सी आउपुट करेंट है यह तो जाना मैंनन साथ कोई नाम है आई मैक्सिमम पाइए अच्छाइब सब्सक्राइब अगया होता है फिर आई मैक्सिमम होता है दोस्तों यह फॉर्मूलिज अब आपको जितने अच्छे connected होंगे दिमाग में उतना आपको आसानी रहेगे नहीं तो फरोलज जाओगे आप घुमते रहोगे क्या पूछा क्या बताना है ना तो आई एम क्या हो जाएगा देखो वी एम अपॉन आरेफ प्लस आरेल ओके वी एम हमको नहीं दिया है वी आरेमस दिया गया है ध्यान दें सेकंडरी बाइंडिंग में जो वी इंपुट है वो प्योर रेसी है है ना तो वी इंपुट से हम आसानी से वी आरेमस जो की क्या होता है वी मैक्सम बाइ रूट टू होता है तो यहां स से हम वी मैक्स निकाल सकते हैं कितना होगा वी आरमेस जो कि आपको दिया गया कितना 44 44 इंटू रूट टू मुझे ऐसा कुछ याद है कि यह 62.5 हो जाता है मैं इसको चलो यह लिखता हूँ आप 44 इंटू रूट टू और आरेफ कितना दिया आरेफ कुछ दिया है नहीं दिया होगो तो हम क्या वारेंगे आरेल आपको पता है तो क्या वी डीसी एफल निकालने के लिए मेरी बदद चाहिए क्या किसी को आई डूंट फील सो है ना आई एम अपन पाई में डीटा फिल कर देता हूँ पूरा आप लोग कैल्कुलेशन तो सभी लोग करी लोग है ना 550 यह तो होगया आई एम बन अपन पाई इंटू आरल याने की 500 यह आपके पास आज जाएगा VDCFL क्या पूछाएं फर्स्ट पार्ट पर डीसी आउपट करेंट और बोल्टेस डीसी आउपट करेंट तो यह हो गया यह हो गया इडी इसी यह VDCFL तो फर्स्ट पार्ट सॉल हो गया दोस्तों यहाँ चलिए अब बात कर लेंगे हम सेकिंड पार्ट की अब आंसर जो भी कुछ आए है ना डेटा मैंने फिल कर दिया है कैल्कुलेटर आपके पास है डेटर में भी कैल्कुलेटर होता ही है वर्चुल तो आप लोग आसानी से इसको देख लेना जो भी आंसर जाहें के फर्स्ट डिए डिए सी आउपटकरेंट और डॉल्टस अब बात कर रहें हैं किसकी एंड बोल्तेज ध्यान देना ए इसी आउपटकरेंट करेंट मिए अट रोड़ AC part वह आप से पूछा है यानि की याद करो I-ध की बात वो रही है है आपर तो हम उसका RMS बैलो निकालेंगे by default तो I-RMS-ध आप से पूछा गया है I-RMS-ध क्या होता RMS-ध याद करो एक formula हमने पढ़ाता तो एक तो choice हमारे पास यह है कि हम यह formula इस्तेमाल कर लाएं याद आ रहा सभी को ओके I-RMS यह क्या हो जाएगा AC output current होगा AC output current यह होगा I-RMS या तो हम यह formula यूज कर लाएं यहाँ पर या कोई और तरीगा भी हो सकता है बिल्कुल हो सकता है बताता हूँ देखो पहले हम इसके लिए जो भी चीजन जुगार चाहिए हमको वो देख लेते हैं क्या क्या है हमारे पास IDC है हमारे पास है की नहीं यह है I am upon pi I am यह रहा confused नहीं होना है बिल्कुल भी समझे ध्यान से बढ़ा आसा कोई सिंस पर जाते हैं I rms क्या होता था हाफ वे रेक्टिफायर के लिए याद होगा अमीद है मुझे I maximum upon 2 I maximum क्या होगा यह रहा बाइट तो I rms मिल गया IDC I maximum by pi यह मिल गया कैल्कुलेशन आप लोग को रहेंगे को दी तो आई डेस आरमेस ही मिल गया AC output करेंट का काम हो गया ओके अच्छा दूसरा तरीका क्या हो सकता था रिपल फैक्टर तो है ना रिपल फैक्टर स्मॉल र क्या होता था याद करो I rms डेस अपॉन IDC और जनल फॉर्मॉला क्या था रिपल फैक्टर का AC component of AC component of output divided by DC component of output ठीक है यह लिखा और इसमें तो हम ऐसे भी लिख सकते थे AC component तो अकेरे current का कोई जिम्मा धोड़ी है वी भी तो हो सकता है बिलकुल हो सकता है vrms- upon vdc क्या होगा vrms- upon vdc ओके तो यह directly भी हम यहां से निकाल सकते थे rm की value कितनी होती है since इसको note कर लो पहले इतना note कर लो मैं screen को slide करने वाला हूँ ठीक है आप पहले first and second part मैं जितना लिखा दिया है मैंने सारा कुछ लिख लो आप लिख लिए चलिए since r is equal to क्या होता है 1.21 तो यहां से हम बोलेंगे कि जो i rms dash पूछा गया है ac output current वह जाएगा 1.21 times of idc idc हमने already solve किया हुआ है क्या था देगो जिरा i m upon pi पूट कर देना यह आ जाएगा दूसरा हमें ac output voltage भी तो पूछा गया है vrms dash ध्यान रखेगा तो क्या होगा यह भी 1.21 into vdc अब आपके दिमाग में मुखने का सर vdc क्या है vdc full load अभी तो solve किया यह जो भी value है इसकी vdc full load into this 1.21 तो यह आजाएगा आपके पास ac output voltage जो आपको पूछा गया है second part के अंदर screen pause करके note कर लिया है चलिए second part भी solve हो गया first part हो गया ac output current and voltage second part भी हो गया first part भी हो गया third part के बाद कर देखो dc diode current and voltage dc diode current dc output current इन दोनों में क्या अंतर है सचो डायोड लोड कैसे connected है series में तो dc diode current dc output current लिख लो चाहो तो dc जो कि हमने already solve कर लिया है dc diode voltage पूछा है वो निकाल लेते हैं यह भी हमने formula पड़ा हुआ है सबी को याद होगा वी डायोड डी सी कोल क्या था याद करो माइनस वी एम अपॉन पाई याद आगे सबी को वी डायोड डी सी इस वाट माइनस वी एम अपॉन पाई अच्छा वी एम क्या है वी एम हमने solve किया हुआ अलरी 44 root 2 upon pi कर देंगे माइनस sign लगा देंगे answer आजागा 3rd part का हो गया 3rd part चलो भी या 3rd part solve हो गया 4th part क्या है देखो percentage efficiency percentage efficiency कितनी होती है याद करो 40.5 4th part की बात कर रहू हुआ परसेंटेज इटा 40.5 इंटू RL अपॉन क्या था RF प्लस RL यही था इन परसेंटेज तो परसेंटेज इटा अच्छा RF की value यहाँ पर कितनी दी गई है 50 ohm नहीं दी होती कितनी मानते 0 RL दिया है 500 पूट कर दो कर दो सब क्या है 40.5 इंटू 500 divided by 50 प्लस 500 अब यह आपकी जिम्मेदारी है इसको solve कर ले रहाँ इसमें percentage regulation भी पूचा गया है percentage regulation का formula में आपको याद दिला देता हूँ क्या था याद करो क्या था R secondary binding प्लस RF divided by RL है ना R secondary binding plus RF divided by RL into 100% secondary binding का resistance कुछ दिया नहीं है तो उसे हम मानेंगे 0 RF दिया गया है 50 value put कर लेना आप लोग और RL दिया है कितना 500 solve कर लेना हो जाएगा 4th part is done चले नोट कर लो screen को pause करके जल्दी से अब 5th part की बात कर लेते हैं क्या पूचा है 5th part 5th part आजा जल्दी से कहा गया हाँ जी यह रहा पीक इन्वर्स बोल्टेज और रिपल यह 4th हो गया चलो पीक इन्वर्स बोल्टेज और रिपल फ्रिक्वेंश में तो कुछ ऐसा solve कर लेक है नहीं 5th part में क्या करें पी आई वी क्या होगा बताओ 5th part पीक इन्वर्स बोल्टेज क्या होता है V max जो भी V m आया है वोई P i b है कितना आया है 44 root 2 यह यह आ गया पीक इन्वर्स बोल्टेज विच अपिर अकरोस बोल्टेज और रिपल फ्रिक्वेंशी इसमें तो क्या ही सवाल करना है कुछ नहीं जो इन्पूट फ्रिक्वेंशी है वही क्या है फ्रिक्वेंशी पचास हट्च का सिकना है यह अंसर हो गया लास्ट पार्ट पुछा है सिफ्ट वन ट्रांस्फोर्मर यूटिलाज़ेशन फैक्टर टी यू एफ सिफ्ट पार्ट में क्या पुछा है टी यू एफ क्या होता था फॉर्मॉला याद करो 0.286 0.286 इंटू आरल कितना है 500 डिवाइड बाइ 50 प्लस 500 यह आजाएगा आपके पास ट्रांस्फोर्मर का यूटिलाज़ेशन फैक्टर क्लियर है सबी को तो यह कुश्चन हमने सॉल कर लिया है नेक्स्ट क्लास से हम लोग स्राट करेंगे नेक्स्ट चैप्टर और नेक्स्टेपर नेक्स्ट तॉपिक फुल वेभ रेक्टिफायर इसमें बात करेंगे पहले हम सेंटर टेप Ved फुल वेभ रीटिफायर की थैंक यू